नमस्कार, क्रांती ओलेसा में आपका स्वागत है एक पेड़ पर एक कौवा रहता था उसे अपने काले पंक जरा भी अच्छे नहीं लगते थे वो जब मोरों के सुंदर पंक देखता तो उसे अपने आप से नफरत होने लगती वो सोचता, काश मैं भी इनकी तरह सुंदर होता एक दिन उसे जंगल में कुछ मोरपंक बिखरे दिखाए दिये उसने उन पंकों को उठा कर अपने पंकों की उपर लगा लिया फिर वो कौव के जुंद में पहुँच कर बोला, तुम लोग कितने गंदे हो मैं तो तुम से बात भी नहीं कर सकता और वो वहां से उलकर मोरों की जुंद में जाकर बैख गया मोरों ने जब मोरपंक लगाए हुए कोई को देखा तो उसकी हसी उलाते हुए बोले इस कोई को देखो बेचारा मोर बनना चाहता है इसे सबक सिखाना चाहिए यह कहकर उन्होंने कोई के सारे मोरपंक नोच लिए और उसे वहां से भागा दिया वहां से कोवाप ने पुराने मित्रों के पास गया पर उन्होंने भी उसे वहां से यह कहकर भागा दिया जाए हमें तुम्हारी दोस्ती की जरूरत नहीं है शिक्षा अपनी कम्यों को स्वीकार कर अपने गुनों को पहचानो